विकास गुपता ने अपनी मा और भाई पर डाले हैं कुछ बहुत बड़े अज़ाम जोसके बाद अब उनकी मम्मी का एकदम लेटेस स्टेट्मेंट आ चुका है क्या बोल रही है विकास गुपता के खिलाफ उनकी मम्मी बताते हैं आपको इस वीडियो में बहुत बड़ी जो चीज थी वो रवील की थी कल विकास गुपता ने अर्शी के सामने अब उसी रेवलेशन के लिए एक काउंटर आया है उनकी मम्मी का क्या बोल रही है बता देते हैं आपको इस वीडियो में यहाँ पर विकास गुपता की मा यह बोलती भी नजर आ रही है कि विकास गुपता की ओरियंटेशन की वज़े से नहीं छोड़ा है उन्होंने विकास को जियां वो यह बता रही है कि जब भी वो पब्लिक में आया था अपनी ओरियंटेशन की सच को लेकर उससे पहले से ही हम सब को पता था उसकी वज़े से विकास गुपता को हमने नहीं छोड़ा है और यह जो क्लेम को कर रहा है कि हमने उसकी sexual orientation को देखकर उसको छोड़ दिया तो यह बिलकुल गलत है अगर वो यह बोल रहा है कि उसकी choices उसकी sexual orientation sexual choices की वज़े से हमने उसको छोड़ा है तो यह बिलकुल गलत है विकास को हम लोग ने काफी पहले ही उनको उसे थोड़ा से distance maintain कर लिया था छोड़ा भी नहीं था एक silence maintain करा था हमने इस मुद्धे पर तो उसको हमारी कमजोरी समझ लिया गया था यहाँ पर वो यह भी बोलती हुए नज़र आ रही है जब किसी को बहुत ज़ादा प्यार दो तो वो फॉर ग्रांटेड लेने लगता है आपको हम अपनी फैमिली में पीस चाहते थे जिसकी वज़े से हमने खुद को विकास गुपता से distance कर लिया और यह फैमिली की पीस के लिए जरूरी था अब ऐसे में वि होती हुई नज़र आ रही है कि विकास की sexual orientation की वज़े से नहीं लेकिन family peace के चलते उन्होंने विकास गुपता से बनाई है दूरिया लेकिन अब यह family peace का क्या मुद्धा है यह हम समझ नहीं पाए उन्होंने बस इतना का है कि यह मेरा पहला और आखरी statement है इस मुद्धे पर विकास की sexual orientation की वज़े से मैंने नहीं छोड़ा है उसको उससे दूर नहीं हुई हो बलकि मामला कुछ और है तो अब क्या मामला है वो मामला दो उन्होंने disclose नहीं किया लेकिन विकास जो उन पर लगाए है आरोप उसका clarification उन्होंने जरूर दिया है ऐसे मैं आपको क्या लग झाल